हाँ चोणेंगे सबी नमो अरिहंतानम नमो सिध्धानम नमो आयरियानम नमो वच्छायानम नमो लो एसव साहूनम एसो पंच नमुकारो सव पाव पनासनों मंगलानम्च सवे सिंपडमं हवै मंगलं नमो दुर्वार रागादी वैरिवार निवारिने अरहते योगिनाथाय महा विरायताईने उमकार बिंदु सैयुक्तम नित्यम्ध्यायंतियोगिना कामदं मोक्षदंचेवा उमकारायनमु नमह अज्ञानति मिरांधानां ज्यानांजन शलाकया नेत्रमुन्मीलितम्येन तस्मै श्री गुरवे नमहा तस्मै श्री गुरवे नमहा मैं कौन हूँ पाया कहा से और मेरा स्वरूप क्या मैं कौन हूँ पाया कहा से और मेरा स्वरूप क्या संबंद दुख मय कौन है स्वीकृत करूप रिखार क्या वीत्राग विवाई नमहा श्री गुरूप क्या मार्च की सेशन शुरू करने से पहले धुनी परियोग करेंगे तो इस धुनी के परियोग के अंदर हम जो है लंबा श्वास लेंगे और श्वास लेने के बाद किवल मकार की धुनी करनी है और जितनी दीर हमारी मकार की धुनी होगी उतना हमें फाइदा होगा इसे लंबा गहरा श्वास भरेंगे और मेरे साथ साथी सभी को करना है भरे लंबा श्वास रिलाक्स फिर से भरे लंबा गहरा श्वास रिलाक्स परे लंबा गहरा श्वास अंतिंप रियूग रिलाक्स नॉमल धीमा श्वास चले लास्ट क्लास में तीर्थंकर नाम कर्म के उदे से तीर्थंकर पत के एश्वर्य को और तीर्थंकर के अतिश्रियों को हमने जाना कहते है कि जैन श्रमन योग साधना का जो महान उत्कृष्ट निमिध है यानि इस साधना पद्दती के परियोग करता एवं इस साधना पद्दती के प्रणेता जो है तीर्थंकर भगवान है और इस संसार में वैसे तो वैरागय के बहुत से निमिध विद्यमान है जैसे हमारी योग्यता पकती है हमारी काल लबदी पकती है तो हम वैरागय को प्राप्त कर ले दे है कोई ना कोई निमिध पाकर किन्तु कहते कि तीर्थंकर का निमिध इस संसार में सर्वस्रेष्ट निमिध है उनके सानिध्य में आने वाले जीव की जब काल लबदी पकी हुई होती है तो बड़ी सहस्ता से बहुत को पाकर साधना पद्दती पर प्रयोग करते हुए वा जो है मुप्ति का लाप कर लेता है कहते कि तीर्थंकर का सानिध्य हमें कब तो प्राप्थ होता है तो भरत और एरावत में तो केवल तीसरे और चौत्यारे में चाहे अवसर पिणी हो चाहे उठसर पिणी हो तीसरे और चौते आरे के अंदर ही हमें तीर्थंकर का नमित प्राप्त होता है शेशकाल में जो है हमारे लिए तीर्थंकरों का जीवित उपस्तिती जो है संभब नहीं है किन्तु महाविदेक शेत्र ऐसी भूमी है जहांपर तरह 00.00 को निमित मिलता हि रहता है वाकि शेत्र भूनि वहां के द्रभ्यक शेत्र कालभाव का सयोग ऐसा है तो तिरथंकर की उह पतिके अनुपूल जो है खाला साधु वाक यसले तिर्थंकर कर्वाज के समय समय में इस 24 में हमारे अजीतनाद बगवान के समय में इस पृत्वी पर सबसे अधिक तिर्थंकर विद्यमान थे यानी उतकृष्ट जिन कहते हैं 130 होते हैं maximum इस प्रिच्वी पर तो पांच भरत के पांच जिन थे पांच एरावत के पांच तीर्थंकर थे और कहते कि विद्धेग शेत्र में 32 विजे है तो प्रती विजे में तीर्थंकर मौझूद थे और ऐसे विद्धे पांच है तो 5 इंटू 32 इस इकोल टू 160 तो 160 प्लेस पांच भरत और पांच एरावत के खुल मिलाकर 170 तीर्थंकर अजितनाथ भग्वान के समय में इस संसार पर जो है विद्धेमान थे और कहते हैं कि अब जब भरत और एरावत दोनों शेत्रों में जो है तीर्थंकर नहीं है तो जगन्य से हमें कितने तीर्थंकर प्रत्वी पर मिल जबेंगे तो कहते हैं कि विद्धे शेत्र के चार विजव में तीर्थंकर होंगे होंगे तो ऐसे पाँच विद्य है और चार विज़य से मल्टिप्लाइए करने से 20 विहरमान जो है सद्धाही प्रत्वी तल पर रहते हैं और जिनको उनका सानिध्य का सभागय प्राप्त कर लेते हैं किन्तु जहां तिर्थंकर अनुपसित है उस शेत्रों का क्या जैसे पांच भरत में अभी तीर्थंकर नहीं है पांच एरावत शेत्रों में तीर्थंकर नहीं है तो वहां धर्म की आराधना कैसे होगी तो कहते कि जैन श्रमन योग साधना के साथ आधार है तीर् साधू साध्वी श्रावक श्राविका यह हमारे लिए जीवन्त आधार कहते हैं कि तीर्थंकर की सानिध्य में आने वाले जीव है विस्वयम तीर्थ रूप हो जाते हैं एक श्रावक का जीवन तीर्थ से कम नहीं है एक श्रमन का जीवन तीर्थ से कम नहीं है तो हमारी जिं तो वे पांच वैल्यूज है ना उस पांच वैल्यूज के कारणि हम सबका जीवन जो है पीर्थ बन गया और वह पांच वैल्यूज क्या है उसको हम समझेंगे कहते कि यदि दस अलग-अलग जाती के लोगों को अगर हम खड़ा कर दें ना और और सभा में सारे अजयन लोग और जजबी अजैन हो है ना अब प्रश्ण करें कि सबसे ज्यादा दया करूना या अहिम्सा मैं जीवन किसका है तो सबसे अधिक गोट जैन को बिरेंगे क्योंकि जैन की अहिम्सा की जो पराकाष्ट है ना उसके तुल्य में तो संसार में और कोई समाज या कोई जाती है बात करते हैं पर जीकर जिस प्रकार जैन बताता है ना उसके कंपारिजन में और कोई ही नहीं तो इसलिए सबसे अधिक दया करूना अहिम्सा अगर कहे तो जैन में ही पाये जाएं पिर कहते हैं कि दस अलग अलग जाती के लोग होंगे और उनमें अगर पूछा जाए कि हैं लोग ना कभी किसी को धुका नहीं देते हैं उनके मन में जो है उनकी नीती खोटी नहीं है तो इस प्रकार से ट्रस्ट वर्दी नेस भी जैनों को ही माना जाएगा फिर उसके बाद जब हम पूछेंगे कि सबसे जादा चरीत्र संपन्न लोग कौन है किनका कैरेक्टर स तो उसके वोट भी जैनों की ही गिरेंगे यह बात अलग है कि अब जो है चतुरविद संग के सानिद्य से दूर जाते हुए जिन्वानी से दूर जाते हुए अनेकों श्रावकों के जीवन में जो है व्यसन प्रवेश कर रहे हैं किन्तु एक श्रावक का जीवन आज भी मै वैसन मुपत जीवन हैं ना वे परिस्त्री सेवन करते हैं नहीं वैश्यागवन करते हैं नहीं मद्य और मांज़़ादी को सेवन करते हैं १िय है आज ग्रे में वोट जैनों की ज्यादा गिरेंगे। उसके बात कहते हैं कि अलग अलगों के दीच अजयाती दस लोग होइ तो हमारे अंदर इतनी करुणा आई कास है हम इतने प्रामाणी कितने ट्रस्वर्दी बने कैसे हमारे चरित्र इतने पवित्र हुए कैसे और हमारे अंदर इतने दानपुन्य की भावना आई कैसे तो कहते हैं कि हमारे मूल में जो पांच वैल्यूज है ना जो तीर्थंकरों कि कारण ही हम इतने इमानदार मै धुन व्रत के कारण ही हमारा चरित्र पवित्र है और नो ब्रज़म ब्रच के दिए करण ही तो हम अवश्यक्ता से अधिक जो भी हमारे पास है उसे पांफॉर तो ये पांच वालियूस जो है थूल रूप से श्रावक फॉलो करता है और सूक्ष्म रूप से श्रमन फॉलो करता है और इसलिए श्रमन महावरती है और श्रावक अनुगरती है और ऐसे संसकार और ऐसा जीवन ही कोई तीर्थ से कम है क्या और इसलिए तो तीर्थंकर पार रही है और पाती रहेगी 21000 वर्ष के अंच तक चतुर्विच संग का ही आधार मिलता रहेगा जिन वाणी के अंदर हम जो वैल्यूस को सुनते है वो वैल्यूस यदि जी कर हमें कोई बताता है लाइव एक्जामपल अगर है तो वो हमारे चतुर्विच संग है हमारे चार तो चतुर्विच संग है और पाचवी जो है जिन वाणी में हम जैन दर्शन को पड़ते सुनते हैं और जीकर हमें बताता है अब दूस्रे तो आधार बिट्षे है जैन श्रमनयुग साद्रा के जब तीर्थंकर का एपसंच रहता है तो दूसरे आधार यह हैं एक तो मुक्ति के कारण कैसे बनते हैं यह हमारे जैन श्रमन योग साधना के आधार कैसे बनते हैं इसको हम हम्यारप क्याइन होता है कि अंदर उसका मैज़क Sunny कर दूके किए तुकि दिन रात जिस uh प्रतिमा के समक्ष ध्यान किया जाता है पूजा अर्चना की जाती है भक्ति की जाती है समर्पन जताया जाता है आस्ता प्रस्तुत की जाती है तो उस आराध्य के गुंद तो आराधत में आने ही आने है इसमें तो कोई शंकाई नहीं मानों के कोई विद्यारती है और वो दि शॉनिकाग्र। उन उसके हाथ में विद्धिया है जो विद्यार्थी प्रति है उसकी पूजा करता है उसके अदर उकागरता शॉन चित्ता यह तो प्रकट होगी होगी ना वो जेंटलनेस वो सौम्यता वो तो आएगी ही जैसे अगर कोई भोग मिलास की और आकरशित है और वो लक्षमी की पूजा करता है तो उसके अंदर लक्षमी की क्वालिटीज आएगी ही राजसिक गुण प्रकट होंगी ही फिर कहते हैं कि युद्ध करना भारत में जित्ते भी युद्ध लड़े तो युद्ध से पूर्वकिस को पूजा गया शिव को पूजा गया क्योंकि शिव को सम्हारक शक्ति के रूप में माना जाता है अगर किसी के प्राण हरना है हमें हमारे रफ्ट को उबालना है और हमारे अंदर वो रूप को अमारे अंदर प्रकट करना है में रौद्र अबस्था में जाना होगा उस आवेश में जाएंगे तभी तो हम किसी के प्राण ले पाएंगे तो जैसा आराध्य होगा वैसे आराधक के अंदर बुन आते ही आते हैं इसमें तो कोई डाउटी नहीं है तो अगर अरिय शाम एबर वो अरियंद की प्रतिमा के सामने आता है तो अरियंद की क्वालिटी तो उसमें प्रकट होगी इसमें तो कोई डाउटी नहीं है मैं गीत के माधियम से आपको बताना चाहूंगी कि कैसे आराध्य और आराधक कम्मिलन होता है दर्शन अरिहंत का सुनो साथी दर्शन अरिहंत का एक देन हम को भी अरिहंत बना देता एक देन हम को भी अरिहंत बना देता शांत उत्राध अरिशन करके शांती का भाव मन दे जगाते शांत एक दिन हम बन जाते शांत एक दिन हम बन जाते दर्शन अरिहंत का ध्यान को धाशन करके ध्यान प्रभु का अधां कर पाते ध्यान के साधक हम बन जाते ध्यान के साधक हम बन जाते दर्शन अरिहंत का एक दिन हम को भी अरिहंत बना देता वित्राग एक दिन हम बन जाते वित्राग एक दिन हम बन जाते मौन उद्राग अरिशन करके जीन हम बन जाते मौन महद्व समझते मौन के साधक हम बन जाते मौन के साधक हम बन जाते नासाग्रत्रस्टि तरिक्षन करते निज आत्मा का बोध पाते निज आत्मा में हम बन जाते निज आत्मा में हम बन जाते निज आत्मा में हम बन जात्मा करते अपना ही प्रत्रवें पाते अपना सत्य हम देख पाते अपना सत्य हम देख पाते जीन दर्शन में आत्म दर्शन आत्मा दिय करते सम्या दर्शन रिश अव रत्ना अव सर्णी पाते रिश अव रत्ना अव सर्य पाते दर्शन अरिहंत का सुनो साथी दर्शन अरिहंत का एक दीन हम को भी अरिहंत बना देता जिस आराध्य का स्मरण पूजन ध्यान इत्यादी किया जाए तो वो आराध्य निश्य आराध्य के रूप में ट्रांस्फॉर्म होई ही जाता है कहते कि एक गर्वती महिला यदि बार बार किसी की छवी देखती है किसी को स्मरण करती है तो उसके संतान में उस व्यक्तित्व का जन हुना शुरू हो जाता है तो बैसी परस्नालिटी अगर एक सामान्य व्यक्ति को देखकर हो तो तीर्थंकर अरियन भगवान की अगर प्रतिमा या छवी अगर हम बार बार देखते है तो अवश्य हमारे अंदर परिवर्तन आता ही है हमारा रुपांतरन निश्चित है बताओ कोई पर्मात्मा की पूजा करने वाला कभी हिंसा कर सकता है किसी की हत्या कर सकता है चोडी कर सकता है तो यह सारे Verehus जो है पर्मात्मा के केवल दर्शन पूजन और उनका सानिद्य पाने से ही हमारे अंदर नाचरली बने रह गए नाचरली हम उस रूप परिणमित ह ही जाते हैं तो यह हमारा चट्टा आदार था अब सात्वे आदार की बात करें तो वह है जिनाले हमारे जैन श्रमन योग साधना का आधार कैसे बन सकता है तो कहते हैं कि जिनाले के पीछे एक बहुत बड़ा विज्ञान है अगर हम उस निर्मान की जो वास्तु डिजाइन क जिस वातावरण में प्रवेश करते ही हमारी उर्जा जो है उपर की और बहने लगती है उसका उर्द्वा रोहन होता है आराध्य जिस गर्व ग्रह में विराजमान है उसका आकार पिरमिड रूप में होता है और आराध्य तो जिस रंगमंडब में विराजमान होता है उसक वास्तु निर्मित जिनाले में जब हम प्रवेश करते हैं कहते कि विविद मंत्रों से प्राण प्रदिष्टा अंजन्शला का इत्यादी द्वारा जो है मंदर के वातावरण के अंदर एलेक्टरो मैगनेटिव एंशी को प्रकट किया जाता है और निरेंतर उस मंदिर के अंदर जो है एलेक्टरवागनेटिव वेवस जो है उसका चंजर्वेशन होता है तो जब विदेशी भारत आए ना तो उन्होंने देखा कि भारत के प्रते गाव में जो है सकूल हो नहीं है इतना है इनकी सप्व्यता में मंदिर और कहते हैं कि उस मंदिर के अंदर जब उन्होंने गहराई से स्टड़ी की तो उन्होंने देखा गर्ग्र तो प्रॉपर प्लान में बनाई नहीं है न तो कोई वेंटिलेशन का प्लान है न कोई हाईजिन है है न तो मंदिर आर बेरी अन हाईजनिक ऐसे उन्होंने बताया पर जैसे पता चला उन्होंने और स्टड़ी की तो उनको पता चला कि गर्भ्रय के अंदर इसलिए खिड़की नहीं है तो कि वहां का वातावरण जो है वहां की ए एनर्जी है वो ठीक बनी रहे और इसलिए इस प्रकार से मंदिरों का निर्मान हुआ और हम जब मंदिर में प्रवेश करते कितने भी परेशान चिंता शांथ हम रहेंगे जैसे मंदिर के अंदर कदम रखते हैं एक सेकेंड के लिए हमें इतनी शांती की अनुभूती होती ह कहते कि जितना पुराना मंदिर है उतनी घहरी शांती उतना गहरा सुकून हमें अनुभूता है क्योंकि हमारी इनर्जी सारी कहां पर है हमारे रीड की हड़ी के नीचे यानि मुलाधार चक्र में हमारी एनर्जी है अब ये कैसे हैं तो कहते कि आप अगर एक बकेट पानी है ना उसी के आधार पर तो सारे कार्य हो रहे हैं अगर मन का संतुलन बिगड़ जाए ना मन के का तो हम कुछ भी उठा भी नहीं पाएंगे तो सारी एनरजी योग शास्त्र के अनुसार कहा है कि रीड की हड़ी के नीचे है और उस एनरजी को हम कहां यूज कर रहे हैं वासन कि मंदिर प्रवेश करते हैं हमारी आरज़ी जो इनरजी उसका यूद जाता है और जैसी अच्छा होती है तूरंद इसका रिजल्ट होता है कि हम चैन स्पूंद शान्टी का अनुद करते हैं और इसलिए नंदिर का बातर हमारे लीए बहुत ही पॉजिटिव और बहुती transformative होता है मंदर के अंदर जाते ही हम हम बदल जाते हैं तो ऐसे बातावरण का निर्मान मंदिरों के अंदर किया गया अध्यानवर्श यह तर्क उठता है बार बार लोग चेहते वे सुनाई पड़ते के अरे इतने मंदिरों की आवशकता क्या है इतनी मूर्थियों की आवश्कता क्या है मंदर में जाने वाला कोंगे ऑज्मट artificial학교 ऑज्व कि बात आपि की बात करते हो इस सारे आपके एक जनम के कुछ समय की समस्या के एक हद तक समाधान हो सकते हैं संपुर्ण समाधान भी नहीं है विद्यार्थी विद्याले में जाकर क्या विद्या अर्जन कर वहां हमारे अननत जनम की समाधान करने वहन कोई को तो स्कूल और कॉलेज और हॉस्पिटल इसके साथ करनी ही नहीं चाहिए मंदिर बनाने का जो उतेश अलगी चीज है और यह सोशल इंस्टिशन का युग देश अलगी चीज इनका कोई ये तर्फ क्या इसी युग की समस्या है क्या हर युग में मिनुषे तो बिमार होता ही था हर युग में हमारे बच्चे विध्या आरजण करती थे तो प्रक्विद्यान यह सोश्पीटि ऑवश्पिट्लं नहीं सुनते है कि कि Des राजा या कि इसी श्राबकle के हाथो इतनी स यह तो हम तो नहीं सुनते हैं कि सवा करोण करते हैं공 च्टने तो क्या उस समय में तरक नहीं था कि स्कूल बनाने चाहिए पूरी तरह से बदल देना है आपके जीवन को बतलना है तो वो मंदिर और मूर्ती वो कार्य करती और इसकी महिमा आपको तब समझ में आएगी जब आप किसी एक विक्ति को जैन बना कर तो बताओ तब आपको समझ में आएगी उसके अंदर वो दया करूना इंस्टिल करके तो बताओ उसके अंदर वो दान कुन्य की भावना तो जगा कर बताओ तब आपको समझ में आएगी कि जिनेश्वर भगवान की प्रतीमा और जिनेश्वर भगवान का मंदर हमारे लिए कितना माइने रखता है हमारी हमारी संस्कृती जो है वो मंदिरों से जुड़ी तो जन्म दिन वो विवात दिन हो हम मंदिरों में मूझा रखते हैं हैं कि नहीं हो शाधी कर वाते हैं कहते में Competตर मृत्यों संस्कृती मंदिर से जुड़ी है हमारे पूर्वत हमारा अपना सूख दुख सब मंदिर से जोड़ कर सलीप्रेट करते थे कि छुष ते तब भी मंदिर और जब बहुद्भी तब दुखी तो यह हमारी पीड़ी जो है मंदिरों से दूर जा रही है और उसका फल भी वो फुगत रही है वो तरक करती आरे भगवान थो हमारे अंदर यह मंदर जाने के और ले जाएंगे ना मंदर में जाकर हम अपने खुशियों को पाटते थे और साथ साथ में जब हमारी तकलीफ होती थी तब भी हम मंदर में भगवान के सामने बैठ कर रो लेते थे जो कहना है वो कह देते थे और भगवान सुनते भी थे और आज के युग की समस्या क्या है हमारी बात को सुनने वाला कोई लेश्टा है किसको कहे हमारा मन इत्ना भरा हुआ है ।। जो मंदर जाने वाले लोग है वो तो भगवान के सामने रो देंगे अपने भावावेश्ट को वहां प्रकट करके आपने अपने आप को हल्का मैसुस करेंगे पर जो पीड़ी मंदिर से दूर हो रही है वो पीड़ी कहा जाएगी पता है साइक्याट्रिक्स के पास जाएगी तुकि दिमाग तो ठीकाने रहेगा नहीं तो वहाँ पे पाच हजार दस हजार फीज देकर अपॉइंटमेंट लेंगे और फिर वहाँ जाके वही रोना दोना करेंगे वह आपको रूलाएंगे आपकी बात भूलवाएंगे आपके अंधर का जो भरा हुआ है उस भाववेश को खाली करेंगे तो वही प्र्यों करके देखो आप अपमी समस्याओं को बढ़ान के बोल कर तो देखो और मंदिर में दोक्षंग बैठकर भगवान से एई कॉंटेक्ट तो करो आपका समाधान नहीं हो तो पिर कहना पर यदि हम ऐसे प्रयास है ऐसे प्रयोग नहीं करेंगे तो तो फिर साइक्याट्रिस के के लोगों ने ये जाना हम को स्टडि करके हमारी सप्षटा को स्टडी करके उन्होंने ये पता किया कि हमारी वास्तेव्स जो है ना वो हमारी आस्ता है अगर ब्यक्तिव को तोड़ना है इनको अगर चोट पहुचाना इनको घुलाम बनाना है तो आप इनकी आस्ता पर वार कोरें और उन्हों edyaose हमारे मंदिरों को तोड़ा हमारे आस्ता के नाम पर हमें आपस μεं लड़वाया डिवाइड इन रूल किया तब जाके व kimchi inelection करपाई तो हमारी जो असली शक्ति है नब करता है और वेक्ति जो रोज सामाई करता है उसका बालेंस और जंदगी को फेस करने का जो तरीका है जो अंदाज है ना वो अलग ही है वो हर हाल में आपको प्रसंद ही मिलेगा क्योंकि उसको आसता है ना कि उसके आरादियों उसके साथ है उसकी उसकी एनरजी उसका स्ट्रे जानने उते निजुकार दे विर आज जो प्रक रेले कि दो न मैं mesure स्विंग के शिकार होते जा रहे रहें तने जो बेमारियों के शिकार होते जारे क्यूकि हमारे जिंदगी में से पुज़ा पाट और सामाहि हो रहे हैं और इसलिए उसका महत्व उसके स्कूल कॉलेज में पढ़ रही है उनका तो लॉजिकल रीजनिंगी डेवलप हो रहा है आपके आपके माता पिता ने आपको संसकार दिये तो आप फेटफुली उसको फॉलो किये पर आपके संतानों को आपने ऐसी जगह पर शिक्षा लेने भीजा है जहां आप उनको कुछ भी बात करो बिना साइन्टरफिक रीजन से आप कंविन्स करी नहीं पाओ और वह आपकी बात सुनेंगे भी नहीं है तो आपको हमारे इस परंपरा इस साधना के साइंटरफिक आस्पेक्स को जानना अती आवश्रक है यही समय की मांग है तो हम बढ़ते हैं जैन श्रमन य चैनि यानि जिन आगम जिन प्रतिमा और जिनाल है यह सहय वैज़ शाधना की कल्यान के निमित Πंटे हैं मैं फिर कहता है कि को हमारे जो बंदिरों के विझ्यान को पड़ने के बाद जो है हम बढ़ेंगे अब सद्ध क्थर एंदर नो पत हमने चर्चा की टी और उस नो पत के अंदर ही सारी जैन श्रमन योग साध़ना आ गई केंद्र में जो है अरियन भगवान यानी तीर्थंकर भगवान जो इस साधना के प्रयोग करता और प्रणेता है और इस साधना को सफल पूर्वक जो है सिद्धी प्राप्ट करने वाले विशिद भगवान है आचारे उपाद्य और साधु जो है साधक है इस साधना के और जो साधना है वो है सम्यक दर्शन सम्यक ज्यान सम्यक चारित्र और सम्यक तब यह चार आयाम है जैन श पहले एक बहुत ही मेश्पपोन बात आप लोगों को समझना है कि समग्र जिन्वानी जो परमातमा की मूलवानी है जिसको हम द्वाधशांग कहते है जो निवादश यानि लिद्व जो 12 पार्ट्स में है, कहते कि सारी जिन्वानी को एक आगम पुरुष में कलपना की गई है, यानि अगर एक human body को हम imagine करे, तो उन human body के अंदर जो 12 पार्ट्स है, main parts जो है, वो 12 आख है, और कहते कि उस आगम पुरुष की जो दो आखे है, वो एक निश्चे की आख है और एक व्यभार की आख है, इन दोनों आखों से जो है, हमें जिन्वानी को देखनी होगी, तभी हमें जो है, पूरी जैन श्रमन योग साधना समझ आएगे, तो क्या है ये निश्चे और क्या है ये व्यभार, ये दो तरह के point of views है, निश्चे यानि जो realistic point of view है, वास्तविक जो स killming को समझ ना है, और real point of view से भी हमें जिन्वानी को समझना है, जब इन दोनों point of view से हम समझेगे, तभी हमें पूरी जिन्वानी की बात समझ में आएगे, तो इसको मैं एक example से बताती हूं ताकि आप लोगों को और easy से समझ में आए, मानों की एक लड़का बच्छा जो है, और बच्चों के हाथ में मॉबाइल देना ही पड़ता है और देटे फोर मुखे जया इतना है ममी जब चेक करने रूम में तब तो स्क्रीन के ऊपर पड़ाई का रूम का स्क्रीन आ जाता है और ले दो आज रहें वह पढ़ रहा है और इदर आज आ और फिर इंग्सक्स को पता चलता है कि बच्चा जो कुछा जाए तो फेल का कारण क्या है तो हम क्या कहेंगे कि भई मॉबाइल उसके फेल्यूर का कारण है ना माबाप को पता चला कि भई यह फेल हुआ है तो फिर बच्चे को धंकाया और डाट के उसको पूछा कि तुम सीरियस्ली पढ़ाई कर रहे थी कि दिन राप तो तुम पढ़ाई के सामने बैठा रहता था तो गुस्सा आजाता है पापा को और पापा को इस मोबाइल को इस मोबाइल ने है ना सब की जिंदगिया बरबाद कर दी है इस मोबाइल को निकाल के फेको मोबाइल को हटाओ तब जाके बच्चे एक्जाम में पास होगे तो इस तरह से मोबाइल को दोश्री माना गया औ असली में क्या मोबाइल दोशी है, मोबाइल तो जड़ है मोबाइल के पास तो कोई intention नहीं है चाहा कर तो उस बच्चे को फेल नहीं कर रहा है करterror क्योंकि एस पढ़ने रहा है हम सोचेंगे कि mobile को हटा दो तो बच्चे के मार्स आ जाएंगे पर अगर जिस बच्चे के पढ़ने की नियत नहीं है तो आप mobile हटा दोगे तो क्या वो पास हो जाएगा वो तो और कहीं जगह पर टाइम पास करेगा क्योंकि उसको तो पढ़ना ही नहीं है ना पढ़ने में रूची नहीं तो यदि आप mobile को पॉज मानोंगे तो वह प्राक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू हुआ वैभारी ग्रूप से हम कहते कि mobile ने सब कुछ खराब कर दिया है पर mobile तो जड़ है उसकी तो कोई चेतना है नहीं तो यदि जिसकी द्रिश्टी एकदम डीप है रियल पॉइंट व्यू तक जाते है यानि अगर वो पकड़ पाते है कि problem mobile में यह problem बच्चे में है तो बच्चे के अंदर पढ़ाई के प्रति यदि रूची जगाई जाए और इसलिए किया क्योंकि उसके पढ़ने में रुची नहीं तो हमने उसके भूल कारण तक भी गए और फिर दोनों पॉइंट अफ्यू से हमने देखा तो हमको पुरी समस्या समझ में आ गई और फिर हमने उसका सही समाधान किया तो अब हमारी problem क्या है हम संसार में क्यों है हम क्यों है हम परेशान क्यों है तो हम कहते कि भाई संसार में हम क्यों भटक रहे तो करम के कारण करम से बंदे हुए है करम नचाये नाच करम बड़ा बलवान और क्या-क्या गीत गाते हम लोग तो करम तो जड़ है न इस एक्वल टूबाइल करम का अपना कोई कि इंटेंग्शन नहीं है करम चाह कर आपको संसार में रोग के लिए रखाय करम की मर्जी नहीं है या आपकी आत्मा को बंधन में डाले और उसको दुखी करें या उसको परेशान करें क्योंकि करम तो नॉन लिविंग्ञ तिंग है तो प्रॉब्लम का है आपको वहाँ प बड़ेगा और इस प्रकार से आप जुप्ते ही आरे हूना लिगा से और इसलिए लिए मोक्ष नहीं तक तो नहीं गए छुण की हम अंसार में कारान नहीं है हम इस लिए है क्योंकि हमने पुरुशार्त नहीं किया हम ने अंत्रिक शक्ति अगर white को बलवान मानेंगे तो हम कैसे साधना कर पाएंगे जैन श्रमन योग साधना की बाते सिर्फ बाते ही हो जाएंगी अगर कर्म बलवान होगा है आज तक को ईक प्यात्मा मोक्ष जा रही है और इतनी आत्मा मोक्ष को पाई है यानि कर्ला गрांध मैं था एक तब से में मोख्ष जा सकता हो करम क्या चीज है जो मुझे रोक के रखे करम कुछ भी नहीं करम तो जड़ है प्रॉब्लम असली मुझ में है तो वैभारीक और निश्य दोनों रीजन को अगर हम पकड़ेंगे तभी हम जो है असली कारण तक पाउंच पाएंगे अगर खाली करम को बल्वान यानि बैवारिक द्रिश्टी से आप देखते जाओगे तो आप सही समाधान नहीं करोगे आप ऐसे उपर-उपर से समाधान करोगे जिससे आपका मोख्ष होने वाला नहीं है मोख्ष तो इनर ट्रांस्फरमेशन से होगा तो आप सोचो कि मैं पुजा पाठ कर ल पुरुशार्च को जगाना होगा तो जब आप जिन्वानी को वैभार और निश्चे जोडो द्रिश्टी से देखेंगे तभी आपको पूरी जिन्वानी जो है समझ में आएगी और पूरी जिन्वानी समझ में आएगी तो आप अपनी समस्या का समाधान ठीक से कर पाओग और इसलिए हम जैन श्रमण यूग साधना के जो चारो आयाम है यानि सम्यक दर्शन, सम्यक ज्यान, सम्यक चारित्र और सम्यक तप इन चारो आयाम को निश्चे और व्यभार दोनों दृष्टी से देखते हुए इस पूरी साधना पद्दति को समझेंगे तभी इस साधना को समझकर हम सही प्रयोग कर पाई तो आज की क्लास को मैं यही पर एंड करती हूँ क्योंकि अगले जो क्लास में है हम यह आयाम फ्रेशली स्टार्ट करेंगे उसको मैं अधूरा चोड़ना नहीं चाहती हूँ तो इस विशे को यही पर जो है ठगित करके अब हम बढ़ेंगे क्यों डे की सेशन की और जिन अग्या वरुद कुछ भी काहो मिच्छामी दुखड़ा चाहस सुकम थैंक यू एवरीबडी आप सब श्रावक श्राविका का अश्रिवराथ और देव बुरु की कृपा रहेगी तो हम एसे ही स्वाध्धाई करते रहेंगे राइट जिन अगलियम सर्वकल्यान कारणम प्रधानम सर्वधर्मानम जैनम जेती शासता